एलो फ्रेंड्स, चली देखते हैं गूगल ड्राइफ में जो फोल्डर एक तो कैसे क्रिएट करना है और उसके फीचर्स क्या है तो अगर आपको फोल्डर क्रिएट करना हो तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए न्यू पे, फिर आपको लिजिए क्लिक फोल्डर पे और आपको एक फोल्डर का नाम देना है तो यह एक डेमो फोल्डर है, इसको मैं create करता हूँ अब जब भी कोई भी डॉकुमेंट, कोई भी फोल्डर आप कुछ भी create करते हो गूगल ड्राइफ में यह हमेशा आपके माई ड्राइफ पे ही create होगी मतलब यहाँ पे आपके पास option होगा इसको किसी और folder में move करने का जैसे कि आपने demo folder बनाया आपने पर आपको ये my drive में नहीं चाहिए आपको अपना drive organize रखना है folder के अंदर folder रखना है आपको क्या करना है इस demo को move करना है dummy के अंदर इसके दो तरीके हैं सबसे पहला तरीका क्या है इसको आप right click कीजिए जैसे आप right click करोगे आपके पास ये option आ जाती है move to इसको click करते है देखिए अभी आपको पूछ रहा है आपको कहा move करना है ये my drive में already है आपको कहा move करना है तो suppose मुझे ये move करना है ये dummy folder पे जैसे मैं mouse को ले जाता हूँ dummy folder पे यहाँ पे एक button आ गया देखिए इसको आप click कर सकते हो तो इस folder के अंदर मैं आप इसको move कर सकता हूँ बस मुझे ये button पे click करना है move here देखिए demo folder कहा गई यहाँ से चली गई है और आपके पास एक notification भी आ गया देखिए नीचे मैं इसको अगर खोल के देखूँ मैं double click कर रहा हूँ तो देखिए ये demo folder वहाँ पे वापस आ गया है अच्छा एक और तरीका क्या है इसका मैं इसको वापस वहाँ पे ले जाता हूँ तरीका वही है मैं इसको my drive पे वापस ले जाता हूँ अब देखिए ये my drive पे वापस आ गया है दूसरा तरीका क्या है वह जैसा shortcut तरीका है आप इसको click कीजिए click करके आप drag and drop कीजिए मतलब यहाँ पे उठाईए और यहाँ पे आप डाल दीजिए देखिए ये ऐसे move हो रहा है देखिए मैंने simple drag and drop किया ये देखिए यहाँ पे notification भी आ गया और मैं आपको यह open करके दिखाता हूँ देखिए folder यहाँ पे आ गया है इस तरह आप folders को move कर सकते हो कुछ और folder की features से हम देख लेते हैं इसको मैं right click कर रहा हूँ सारे important features मैं आपको बताने वाला हूँ अभी sharing के बारे में हम काफी detail में आगे आने वाले videos पे देखेंगे sharing और get link move to हमने देख लिया है next is add to start इसका मतलब क्या है अगर मैं इसको click करूँ तो देखें यहाँ पे एक star बनके आ गया यह आपने क्यूं किया क्यूंकि शायद यह folder आपके लिए बहुत important है और क्यूंकि इस time पे आपके बास बहुत सरे folders हो जाएंगे आप कहां ढूंडोंगे उसको तो जैसे आपने start लगा दिया है आप start वाले label पे जाईए देखिए dummy folder यहाँ पे आ गया है अगर आपको star हटाना है right click कीजिए remove from star तो आप add और remove star कर सकते हो एक और चीज़ देख लेते इसमें rename suppose यह folder का नाम अपने दिया dummy folder पर मुझे यह नाम चेंज करना है मैं click करूंगा rename पे आपको जो भी नाम देना है उसका folder का नाम दे दीजिए आप और फिर ok कर दीजिए तो देखिए folder rename हो गई है दुबारा right click कर रहे है आप देखरों यहाँ पे सारे folders यह black color की दिख रही है यह जो icons है black color की है हम इसका color change भी कर सकते हैं यह काफी useful होती है जो आपके आज बहुत सारे folders हो जाएंगी आप color coding के थ्रू भी folder को differentiate कर पाऊगे मैं यहाँ पे जावसा bright color देता हूँ red इस पे देखिए क्या हुआ अलग से मुझे दिख रहा है अब यह folder red suppose यह testing folder है right click कर रहा हूँ change color मैं दे रहा हूँ pink तो दिखिए अलग से color दिख रहा है इस तरह आप एक differentiate कर पाऊगे right click करते हैं search within the folder एक तो search है यहाँ पे उपर जिसके बार हम बाद में देखेंगे detail में यह search क्या करेगी आपके drive को search करेगी यह एक अच्छा unique feature है आप इस folder के अंदर directly search कर पाऊगे अगर मैं इसको click करता हूँ देखिए यह folder अल्री select हो गया है आप कुछ भी यहाँ लिखोगे अगर इस folder में वो component है या वो file है वो आपको दिख जाएगा view details यह वही चीज है जो हमने click करके दिखाता हूँ आपको देखिए activity मैंने अभी भी क्या किया था मैंने एक item move किया था और मैंने फिर से item को वापस move किया है तो यह सारा activity मुझे दिखा रहा है कि मैंने क्या क्या किया next download अगर मैं इस पर click करूँ तो देखिए क्या हो रहा है यह folder download होगी इसके अंदर जितने भी content है वो भी download हो जाएगी और as a zip file dot zip file आपके laptop या desktop पे आ जाएगी देखिए download हो चुका है अब यहाँ पर देखिए downloading चल रही है और इसका एक और last feature है remove तो remove और delete दोनों same है अगर मैं इसको click करूँ remove तो इसके अंदर जितने भी files है या जितने भी folder से वो सारे remove हो जाएंगी तो देखिए अगर मैं इसको remove click करता हूँ तो देखिए एक तो यहाँ से हट गई और notification आ गया क्या कि folder has been moved to bin मतलब मेरे इस bin में यह देखिए यह folder आ चुका है इसको मैं double click करूँ तो मैं इसके अंदर content अभी देख नहीं पाऊंगा क्योंकि यह bin में है अगर आपको देखना इसके अंदर क्या है तो आपको यह restore करना होगा इसका मतलब क्या है यह folder आपके my drive में वापस आ जाएगी अगर मैं इसको restore करूँ देखिए यह my drive पे आ गई है और आपके bin से वो हट गई है और restore इसके जितने भी अंदर files थे जो भी folders थे वो सारे restore हो जाते है इस video में इतना ही आगे आने वेले videos में हम बहुत कुछ और देखेंगे तो आपने देखा यह folder के अंदर भी काफी सारे features है बस आपको right click करना है और आपको बहुत सारे features इसी में मिल जाएंगे Thank you friends